स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam ki बात पर। आज ही 31 January 2021 और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 31 January 2021 से जुड़े Current affair के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, साथ ही इन क्वेश्चन से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट। साथ ही आज के वीडियो के अंत में आप सभी के लिए एक छोटा सा टेस्ट होगा जिसमें कुल दो प्रश्न होंगे। आप सभी को इन दोनों क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स में देने हैं। दोनों क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है तो इनके आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। साथ ही आज के वीडियो में जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है उनको आपको याद भी करना है और नोट भी कर लेना है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, महात्मा गांधी जी की 30 January को यानी कि कल के दिन कौन सी पुण्यतिथि मनाई गई है? तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आपको याद रखना है कि 30 January 2021 को महात्मा गांधी जी की 73वीं पुण्यतिथि मनाई गई है। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। साथ ही इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आप याद रखिएगा, जैसे कि 30 January 1948 को महात्मा गांधी जी की मृत्यु हुई थी। जैसा कि आप जानते हैं कि नाथूराम गोडसे के द्वारा दिल्ली के बिरला मंदिर के निकट 30 January 1948 को महात्मा गांधी जी को गोली मारकर हत्या की गई थी। तो 30 January के दिन महात्मा गांधी जी की पुण्यतिथि मनाई जाती है और इस वर्ष 73वीं पुण्यतिथि मनाई गई है। साथ ही आप याद रखिएगा कि इस दिन को शहीद दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। हमारे देश भारत में प्रमुख रूप से दो दिनों को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है, जैसा कि मैंने आपको कल के वीडियो में बताया था। सबसे पहला आता है 30 January को। 30 January को यानी कि कल के दिन महात्मा गांधी जी की पुण्यतिथि को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसके अलावा एक और दिन आता है जिसे कहते हैं 23 मार्च। 23 मार्च की तारीख को भी शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि 23 मार्च 1931 को लाहौर की जेल में भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु इन तीनों को फांसी दी गई थी ब्रिटिश सरकार के द्वारा, और इस दिन को भी यानी कि 23 मार्च को भी शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। आपको ये दोनों डेट याद रखनी है और यहाँ पर आपको ये याद रखना है कि महात्मा गांधी जी की 73वीं पुण्यतिथि सन 2021 में 30 मार्च को, 30 January को मनाई गई है। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर 2 और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देश का कौन सा राज्य सर्वाधिक जीआई टैग प्राप्त करने वाला राज्य बना है? इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है कि देश का कर्नाटक राज्य सर्वाधिक जीआई टैग प्राप्त करने वाला राज्य बना है। ठीक है दोस्तों, तो पूरे भारत में लगभग 42 पदार्थ ऐसे हैं जिन्हें कर्नाटक राज्य की ओर से जीआई टैग प्राप्त हुआ है। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है कि कर्नाटक राज्य सर्वाधिक जीआई टैग प्राप्त करने वाला राज्य है, जिसके पश्चात 42 पदार्थों की सूची है जिन्हें कि जीआई टैग प्राप्त है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आपको याद रखना है। साथ ही यहाँ बात है कर्नाटक राज्य की, तो कर्नाटक राज्य से जुड़े इस महीने के चार इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो आपको याद रखने हैं और आने वाले एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला, इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2021 में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? ये क्वेश्चन हमने पढ़ा था, तो इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2021 में कर्नाटक राज्य शीर्ष पर है।
लिथियम भंडार की खोज, हाल ही में कर्नाटक राज्य में लिथियम भंडार की खोज की गई है। वही अगर बात करें तो कृषि संजीवनी वैन शुरू करने वाला राज्य भी कर्नाटक है। कृषि के क्षेत्र में भूमि यानी कि मिट्टी और पानी की गुणवत्ता को जांचने के लिए कृषि संजीवनी वैन की शुरुआत किसने की है? तो कर्नाटक राज्य ने की है, आपको याद रखना है। और हाल ही में रवि कुमार मुख्य सचिव बने हैं कर्नाटक राज्य के। तो ये चार इंपॉर्टेंट फैक्ट देखे गए हैं इस जन्म जनवरी महीने की शुरुआत में। साथ ही आपके लिए इन्फॉर्मेशन है कि कल, कब, तो कल के दिन आपके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो आने वाला है जिसमें कि जनवरी महीने में जिस जिस राज्य में कुछ इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन देखे गए हैं उन पर एक वीडियो आने वाला है जो आपको ज़रूर देखना है। तो यहाँ पर आपको ये चार इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखने हैं कर्नाटक राज्य से। इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2021 में शीर्ष पर आए, लिथियम भंडार की खोज कर्नाटक राज्य में की गई है, कृषि संजीवनी वैन की शुरुआत कर्नाटक राज्य में हुई है और रवि कुमार मुख्य सचिव बने हैं कर्नाटक राज्य के। अगला क्वेश्चन आता है, शुभ दर्शनी त्रिपाठी किस देश में भारत की राजदूत नियुक्त हुई है? तो आप याद रखिएगा कि शुभ दर्शनी त्रिपाठी को भारत के विदेश मंत्रालय की ओर से कजाकिस्तान देश में भारत की राजदूत नियुक्त किया गया है। कजाकिस्तान ये एशिया महाद्वीप का एक देश है, ठीक है दोस्तों, और शुभ दर्शनी त्रिपाठी को इसी देश की भारत की राजदूत नियुक्त किया गया है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको याद रखना है। साथ ही आप याद रखिएगा एक और मनीष सिंह चौहान, इनका नाम भी आप याद रखिएगा मनीष सिंह चौहान, इन्हें जो है पुर्तगाल में, कहाँ पर, तो यूरोप के देश पुर्तगाल में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है। ये भी हाल ही में नियुक्त हुए हैं, तो इनका नाम भी आपको याद रखना है। मनीष सिंह चौहान जो है पुर्तगाल में राजदूत नियुक्त हुए हैं और शुभ दर्शनी त्रिपाठी ये कजाकिस्तान देश में भारत के राजदूत नियुक्त हुई हैं। अगला हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच है, ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल 500 यानी कि 500 कंपनियों की एक लिस्ट है, इसमें किस भारतीय कंपनी ने पांचवी रैंक हासिल की है? तो भारत की ओर से शीर्ष पर यानी कि भारत की कंपनियों में से शीर्ष पर रही है जियो। रिलायंस की कंपनी है जियो, जो कि ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल 500 की लिस्ट में यानी कि विश्व की 500 कंपनियों की लिस्ट में पांचवी रैंक हासिल हुई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको याद रखना है। वही अगर बात करें आज के दिन से जुड़ा एक इंपॉर्टेंट फैक्ट जो इस प्रकार है, ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2021 में भारत सातवें स्थान पर रहा है। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है कि 2019 से एक लिस्ट बनाई जा रही है जिसमें कि 2021 को इसको जारी किया गया है और ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स में हमारा देश भारत सातवें स्थान पर है। ठीक है दोस्तों, इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है, क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है कि ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2021 में हमारा देश भारत कौन से स्थान पर है, तो सातवें स्थान पर है। इंपॉर्टेंट है। वही बात करें अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, कौन सी कंपनी 5G network fifth generation का नेटवर्क का सफल परीक्षण करने वाली देश की पहली कंपनी बन गई है? अभी तक हम हमारे मोबाइल में 4G network use कर रहे थे यानी इसका उपयोग कर रहे थे, और अब 5G network का सफल परीक्षण किया है, किसने किया है, तो एयरटेल ने किया है। साथ ही एयरटेल देश की पहली कंपनी बन गई है, यानी कि जिसने कि हमारे देश में कहाँ पर किया है, तो कर्नाटक राज्य में किया है। कौन सी कंपनी 5G network का सफल परीक्षण करने वाली देश की पहली कंपनी बनी है, तो एयरटेल बनी है। यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आपको याद रखना है।
आज का हमारा क्वेश्चन नंबर छः और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देश का पहला आई I L यानी कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ लॉ, जैसे कि आई I T यानी कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी और एक होता है I I M Indian Institute of Management. उसी प्रकार अब एक नया इंस्टीट्यूट ओपन किया गया है जिसका नाम है Indian Institute of Law I I L. ये किस राज्य में खोला जाएगा? तो आपको याद रखने की हाल ही में ओडिशा राज्य की राजधानी भुवनेश्वर में, ओडिशा राज जो राज्य है इसकी राजधानी है भुवनेश्वर और यहीं पर इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ लॉ जो है खोला जाएगा। एक इंस्टीट्यूट है लॉ का, ठीक है दोस्तों। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ लॉ किस राज्य में खोला जाएगा? तो ओडिशा के भुवनेश्वर में। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। अब बात है ओडिशा राज्य की, तो ओडिशा राज्य से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखने हैं। इससे जुड़े कुछ ऐतिहासिक इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बता दूं तो ओडिशा राज्य को प्राचीन इतिहास में कलिंग के नाम से जाना जाता था। जो कलिंग प्रदेश था वर्तमान में उसे ओडिशा के नाम से जाना जाता है। और कलिंग से जुड़ा एक इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने आपको बताया था कि दो सौ इकसठ ईसा पूर्व, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व हुआ था कलिंग का युद्ध। किसके मध्य हुआ था? तो कलिंग के राजा, कलिंग के राजा नंदराज और अशोक के मध्य हुआ था दो सौ इकसठ ईसा पूर्व कलिंग का युद्ध। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। साथ ही इसी ओडिशा राज्य में एक मंदिर है जिसे कहा जाता है कोणार्क सूर्य मंदिर। क्या कहा जाता है? कोणार्क सूर्य मंदिर कहा जाता है, जिसका निर्माण बारह सौ पचास ईस्वी में हुआ था। सन बारह सौ पचास में हुआ था कोणार्क सूर्य मंदिर का निर्माण। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। वही अगर बात करें तो कर्नाटक राज्य, राजधानी है भुवनेश्वर, वर्तमान में यहाँ के मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। साथ ही इसके राज्यपाल है जिनका नाम है गणेशी लाल। अब बात करें ओडिशा राज्य से, तो ओडिशा राज्य से इस महीने में कुल मिलाकर ये पांच इंपॉर्टेंट फैक्ट देखे गए हैं जो आपको याद रखने हैं जनवरी महीने से जुड़े हुए। सबसे पहला आता है बिंदु सागर सफाई परियोजना। बिंदु सागर सफाई परियोजना की शुरुआत हुई है ओडिशा राज्य में। भारत का पहला फायर पार्क, इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है कि भारत का पहला फायर पार्क ओडिशा राज्य में खुला है। साथ ही मैंने आपको एक और बताया था जिसका नाम था भारत का पहला टायर पार्क, ये पश्चिम बंगाल राज्य में। भारत का पहला टायर पार्क पश्चिम बंगाल में और पहला फायर पार्क जो है ओडिशा राज्य में। इसके अलावा रामलिंगेश्वर पार्क जो है वो ओडिशा राज्य में है। कोविड योद्धाओं के सम्मान में स्मारक बनाने की घोषणा भी ओडिशा राज्य सरकार द्वारा की गई है। कोविड योद्धाओं के सम्मान में स्मारक बनाने की घोषणा ओडिशा राज्य में की गई है। और जे एस मुरलीधर हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने हैं। ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने आपको बताया था। तो जे एस मुरलीधर किस राज्य के हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने हैं? तो ओडिशा राज्य के। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको ओडिशा राज्य से याद रखने हैं। एक इसके बाद क्वेश्चन आता है, देश का पहला इग्लू कैफे कहाँ बनाया गया है? तो देश का पहला इग्लू कैफे स्विट्ज़रलैंड की तर्ज पर। स्विट्ज़रलैंड एक देश है जिसके तर्ज पर ही स्विट्ज़रलैंड देश की तर्ज पर देश का पहला इग्लू कैफे बनाया गया है जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर एक केंद्र शासित प्रदेश है और यहाँ पर देश का पहला इग्लू कैफे बनाया गया है। तो ये क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है कि देश का पहला इग्लू कैफे जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में खोला गया है। अब बात है जम्मू कश्मीर की, तो जम्मू कश्मीर राज्य से जुड़े दो इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखने हैं जनवरी महीने से।
पहला है गुच्छी मशरूम को जीआई टैग प्राप्त हुआ है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है कि हाल ही में गुच्छी मशरूम को जीआई टैग प्राप्त हुआ है, ये किस केंद्र शासित प्रदेश की है? तो आपको याद रखना है जम्मू कश्मीर की। इसके अलावा पंकज मित्तल हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि जम्मू कश्मीर को अलग करके इकतीस अक्टूबर, कब? तो इकतीस अक्टूबर 2019 को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था। दो केंद्र शासित प्रदेश बने थे, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। तो जम्मू कश्मीर और लद्दाख का वर्तमान में एक ही हाईकोर्ट है जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है और इसी के मुख्य न्यायाधीश बने हैं पंकज मित्तल। अगर क्वेश्चन आ जाए कि जम्मू कश्मीर आ जाए या फिर लद्दाख आ जाए तो आपको याद रखना है दोनों का एक ही हाईकोर्ट है जिसे जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट के नाम से जाना जाता है और इसके वर्तमान में हाल ही में नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं पंकज मित्तल। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। तो ये थे आज के दिन से जुड़े Current affair के Important questions, साथ ही इनसे जुड़े सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आपको याद रखने हैं और आप हो सके तो इन्हें नोट ज़रूर कर लीजिएगा। अब बात करें लास्ट वीडियो के टेस्ट की, तो लास्ट वीडियो का हमारा टेस्ट था असत्य विकल्प को चुने। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था और आपको बताना था कि निम्न में से कौन सा विकल्प असत्य है। तो यहाँ पर आपके चार क्वेश्चन कंप्लीट होने वाले थे। पहला था बंगाल विभाजन क्या लॉर्ड कर्जन के समय हुआ? तो सबसे पहले हम इनके सन की बात कर लेते हैं। तो बंगाल विभाजन हुआ था सन 1905 में, आपको याद रखना है 1905 में बंगाल विभाजन हुआ। रेले आयोग, रेले आयोग का गठन 1902 में हुआ था। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है, इससे जुड़ा क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। तृतीय दिल्ली दरबार का आयोजन 1911 में हुआ था, इनको आपको नोट जरूर करना है। और जलियांवाला बाग हत्याकांड आप सभी जानते हैं 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। अब अगर बात करें तो बंगाल विभाजन 1905 लॉर्ड कर्जन के समय हुआ, बिल्कुल सही है, लॉर्ड कर्जन ने ही बंगाल विभाजन किया था सन 1905 में। रेले आयोग, यहाँ पर ये गलत है, रेले आयोग भी लॉर्ड कर्जन के समय पर ही आया था 1902 में। जो लॉर्ड कर्जन था ये 1899 से लेकर, कब से लेकर, तो 1899 से लेकर 1905 तक भारत में वाइसराय रहा था। इसका समय आपको याद होना चाहिए 1899 से लेकर 1905। तो जो रेले आयोग आया 1902 में वो किसके समय आएगा, तो लॉर्ड कर्जन के समय ही आएगा। तो यहाँ पर हमारा जो ऑप्शन गलत होता है वो होता है रेले आयोग। रेले आयोग 1902 में इसकी स्थापना की गई थी। क्वेश्चन ये पूछा गया था इसका हाल ही में कि रेले आयोग किससे संबंधित था, तो शिक्षा में सुधार के लिए। उस समय ब्रिटिश सरकार के द्वारा भारतीय शिक्षा में सुधार के लिए ही रेले आयोग का गठन किया गया था और ये किया गया था लॉर्ड कर्जन के समय, ये आपको याद रखना है। तीसरा दिल्ली दरबार, तीसरा दिल्ली दरबार जैसा कि मैंने आपको बताया 1911 में लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के समय, तो ये ऑप्शन में बिल्कुल सही था। तो तृतीय दिल्ली दरबार का आयोजन 1911 में किया गया था और इसमें यह भी कहा गया था कि बंगाल विभाजन को समाप्त कर दिया गया है। बंगाल विभाजन को तीसरे दिल्ली दरबार में 1911 में समाप्त किया गया था। इंपॉर्टेंट फैक्टर आपको याद रखना है। साथ ही तीसरे दिल्ली दरबार में ही कलकत्ता की जगह दिल्ली को राजधानी बनाना घोषित किया गया था। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को हुआ था लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय। उस समय ये भारत के वाइसराय थे, तो ये भी ऑप्शन बिल्कुल सही था। तो यहाँ पर जो असत्य विकल्प था वो था रेले आयोग, जो कि लॉर्ड कर्जन के समय 1902 में हुआ था। आप चाहे तो इन सभी को नोट कर सकते हैं।
आज का हमारा क्वेश्चन नंबर जो लास्ट टेस्ट का क्वेश्चन नंबर दो था, किस राज्य की पुलिस अकादमी देश की सर्वश्रेष्ठ पुलिस अकादमी बनी है? तो हाल ही में राजस्थान राज्य की जो पुलिस अकादमी है इसे देश की सर्वश्रेष्ठ पुलिस अकादमी के रूप में चुना गया है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको याद रखना है। तो ये थे लास्ट टेस्ट के दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने थे और आपने सभी ने बिल्कुल सही आंसर इसके दिए थे। तो आपको ये दोनों क्वेश्चन याद रखने हैं, ठीक है दोस्तों, और इन्हें नोट भी कर लेना है। अब हम चलते हैं आज के हमारे प्रश्न पर। आज का हमारा पहला प्रश्न और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी जो Current affair से जुड़े हुए हैं और आने वाले एग्जाम में जरूर देखे जाएंगे। असत्य विकल्प को चुने, आपको चुनना है कि कौन सा असत्य है। मकर विलक्कू वार्षिक त्यौहार के केरल राज्य में आयोजित हुआ है, कानुमा त्यौहार क्या तेलंगाना में, चेरी ब्लॉसम माओ फेस्टिवल क्या मणिपुर राज्य में, या आइस क्लाइंबिंग फेस्टिवल लेह राज्य में। ठीक है दोस्तों, आपको यहाँ पर ध्यान से देखना है क्या इसमें से कोई असत्य है और है तो उसे चुनना है। ठीक है दोस्तों, इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर दो है, गणतंत्र दिवस पर किस राज्य की झांकी को पहला पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो जैसा कि आप जानते हैं कि इस 26 जनवरी को हमारे देश भारत का बहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया गया है। अगर आपने इससे जुड़ा वीडियो नहीं देखा हो तो हमारी प्लेलिस्ट में जाकर इससे जुड़ा वीडियो जरूर देखिएगा जो कि 26 जनवरी को आया था। तो गणतंत्र दिवस जिसमें कि सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट थे, तो गणतंत्र दिवस पर यानी कि बहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर किस राज्य की झांकी को पहला पुरस्कार प्राप्त हुआ है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो ये हैं आज के टेस्ट के दोनों क्वेश्चन जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। साथ ही अगर आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। साथ ही वे सभी जो आज चैनल पर नए हैं उन्हें वीडियो अच्छा लगे, उपयोगी लगे तो चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें। साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं जिससे कि आने वाले वीडियो की तुरंत जानकारी आपको मिल सके। अगर आपको हमारे द्वारा पूछ-, पूछे गए क्वेश्चन जो टेस्ट के क्वेश्चन है अगर इंपॉर्टेंट लगे तो आप हमारे TELEGRAM चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहाँ पर डेली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पोस्ट किए जाते हैं। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।